Exercise 10.2 question number one है from a point Q the length of the tangent to a circle is 24 centimetre. एक पॉइंट Q है और इस पॉइंट Q से किसी सर्कल के ऊपर जो टेंजेंट की जो लेंथ है वो दी हुई है, ये है 24 centimetre. And the distance of Q from the centre is 25 centimetre. और ये जो Q point है इसका डिस्टेंस सेंटर से दिया हुआ है 25 centimetre. The radius of the circle is, आपको radius of the circle is बताना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं तो रेडियस इनमें से कौन होगा, सही ऑप्शन आपको बताना है। तो क्वेश्चन की फिगर तो आप समझ गए। अब रेडियस है तो रेडियस को आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। और ये जो दो बाकी के पॉइंट हैं इनका कोई नाम रख लेते हैं, इसका नाम P रख लिया, इसका नाम O रख लिया। आपको निकालनी है PO की लेंथ, यानी कि ये रेडियस है ना, इसकी लेंथ आपको निकालनी है। आप क्वेश्चन में देखिए 10.1 थ्योरम आपने पढ़ी है। 10.1 थ्योरम कहती है कि जहां सर्कल और टेंजेंट मिलती है उससे पॉइंट ऑफ कांटेक्ट बोलते हैं और वहां पे 90 डिग्री का एंगल बन जाता है। अब एंगल भी 90 डिग्री का बन गया, तो ये जो ट्रायंगल बना आपका POQ, ये एक राइट ट्रायंगल बन गया। और राइट ट्रायंगल के अंदर हम पाइथागोरस थ्योरम लगा के ये PO side निकाल लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले लिखेंगे angle P is equal to 90 degree. Reason में आप पूरा लिखना थ्योरम, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ कि यहाँ पे क्या यूज़ हुआ है। थ्योरम 10.1 यूज़ हुई है। अब इसके अंदर by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem कहती है कि 90 के एंगल के सामने जो सबसे बड़ी साइड होती है जिसे हम हाइपोटेन्यूज बोलते हैं, इसके अंदर वो OQ है, इसका जो स्क्वायर होता है बाकी की दो साइड के स्क्वायर के सम के बराबर होता है, यानी कि PQ का स्क्वायर प्लस PO के स्क्वायर के बराबर होगा OQ square. अब इसमें वैल्यू पुट करते हैं। जो वैल्यू पुट करेंगे इसमें तो OQ दिया हुआ है आपको 25, तो ये हो गया 25 का स्क्वायर। PQ 24 है, 24 का स्क्वायर, और PO आपको निकालना है। नेक्स्ट स्टेप में जो नंबर्स है वो एक तरफ आ जाएंगे, तो 25 का स्क्वायर और ये जो 24 का स्क्वायर राइट साइड में, ये इधर आके माइनस हो जाएगा 24 का स्क्वायर, और लेफ्ट में आपका सिर्फ PO बच गया, PO का स्क्वायर। अब इसके आपको दो तरीके हैं सॉल्व करने के, या तो 25 का स्क्वायर निकालें और 24 का स्क्वायर निकालें और उसे माइनस कर दें, या फिर एक शॉर्ट तरीका है बिल्कुल सिंपल। आपको दिख रहा होगा कि ये a square minus b square बन रहा है, तो a square minus b square की आइडेंटिटी लगा देते हैं इसके अंदर।
तो आइडेंटिटी होती है ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी 25 प्लस 24 और 25 minus twenty four is equal to P O का स्क्वायर। अब इस ब्रैकेट में बना 49 और इस ब्रैकेट में बना 1 is equal to P O का स्क्वायर। 49 वन ज़ार फोर्टी नाइन हो गया is equal to P O का स्क्वायर। अब पी ओ की वैल्यू निकालनी है तो जो पी ओ पे स्क्वायर है ये दूसरी तरफ आके अंडर रूट हो जाएगा और 49 का अंडर रूट यानी कि 49 का स्क्वायर रूट, ये तो आपको पता ही होगा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन होता है, तो 49 होता है सेवन इंटू सेवन और पेयर में से एक बाहर आ जाता है तो ये सेवन बाहर आ गया, तो पी ओ की जो लेंथ आई वो आई सेवन और पी ओ क्या है आपका रेडियस है, तो therefore radius is equal to seven centimetre. और ये जो बुक में दिया हुआ है आपको ये है ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। क्वेश्चन टू में फिगर भी आपको बुक में दी हुई है। क्वेश्चन कहता है इन फिगर, इस फिगर के अंदर टीपी एंड टीक्यू, ये टीपी है ये टीक्यू है, are the two tangents to a circle with centre O. ये सेंटर ओ पे जो सर्कल है उसके ऊपर ये टेंजेंट्स हैं। So that P O Q is equal to 110। ये जो एंगल बन रहा है ना पी ओ क्यू, ये 110 डिग्री का बन रहा है। Then P T Q is equal to, तो पी टी क्यू किसके बराबर होगा? आपको चार ऑप्शंस दे रखे हैं, इनमें से चारों में से कौन सही है वो आपको पता करना होगा। तो देखिए फिगर तो आपको दी हुई है क्वेश्चन में, और ये कितना सिंपल क्वेश्चन है। अब अकॉर्डिंग टू थ्योरम 10.1 कि जहाँ पे टेंजेंट बनती है और रेडियस से टच होती है, ये जो पॉइंट होता है रेडियस और टेंजेंट, ये 90 डिग्री का एंगल बना देता है। तो ये दो एंगल तो 90 90 के हो गए, तीसरा 110 आपको गिवन है, तो चौथा क्या होगा? क्वाड्रिलेटरल बन रहा है ना, ये चारों मिलके 360 के होंगे, तो अपना क्वाड्रिलेटरल की जो सम एंगल, एंगल सम प्रॉपर्टी है वो लगा देंगे, आपको एंगल टी पता चल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले तो अपने पी और क्यू को लिख के दिखाएंगे कि angle P is equal to 90 हो जाएगा, एंगल क्यू आपका 90 हो जाएगा। रीज़न में थ्योरम 10.1, आप पूरा लिखना है एग्जाम में, मैं तो बस ऐसे ही लिख रहा हूँ क्योंकि आपको पता है थ्योरम क्या है वो। अब in quadrilateral, quadrilateral P O Q T, P O Q T के अंदर angle P plus angle O plus angle Q plus angle T is equal to 360 degree. क्यों? Angle sum property of quadrilateral. किसी भी क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल्स का जो सम होता है वो 360 डिग्री होता है। अब इसमें वैल्यू भरते हैं, P की 90 डिग्री है, O आपको बुक में दिया हुआ है 110 डिग्री, Q आपको 90 डिग्री, क्यों, थ्योरम के अकॉर्डिंग, और एंगल T आपको निकालना है is equal to 360 degree. तीनों का सम करते हैं तो ये आ गया 290, ये 290 डिग्री हो गया, plus angle T is equal to 360। तो एंगल T की वैल्यू आती है 360 अपनी जगह पे है, यहाँ से 290 उठेगा तो इधर जाके माइनस हो जाएगा 290 डिग्री। जब इन्हें माइनस करेंगे तो ये 70 डिग्री आ गया। तो यानी कि ये जो एंगल T है आपका P T Q, angle P T Q is equal to 7 degree, और ये जो 70 डिग्री है ये बुक के अंदर ऑप्शन नंबर है बी, तो आपका ऑप्शन बी is right. चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड करते हैं। क्वेश्चन थर्ड है, if tangents P A and P B from a point P to a circle with centre O are inclined to each other at angle of 80 degree. Question में कहता है कि कोई पॉइंट P है, वहाँ से एक टेंजेंट पी ए बनी हुई है और एक टेंजेंट पी बी बनी हुई है उस सर्कल के ऊपर जिस सर्कल का सेंटर O है, और ये जो दोनों टेंजेंट्स है ना ये इंक्लाइंड एट एंगल 80 डिग्री, यानी झुकी हुई है, 80 डिग्री का एंगल बना रही है यहाँ पे इस तरह से, ये गिवन है। क्वेश्चन कहता है then P O is equal to, तो आपको बताना है P O, P O A. तो पी ओ ए के लिए पहले पी ओ ए बना लेते हैं, इसको ज्वाइन करेंगे पी ओ और ये ए, तो ये जो एंगल है ना एंगल पी ओ ए, ये आपको पता करना है कि ये कितना है। अब देखिए ये क्वेश्चन भी ना बिल्कुल सेम टू सेम आपके लास्ट वाले क्वेश्चन की तरह है, क्वेश्चन टू की तरह है। जब आप इसे ज्वाइन कर देंगे ना ओ बी को, तो आपका क्वाड्रिलेटरल बन जाएगा। क्वाड्रिलेटरल बन गया, एंगल ए 90 का होगा, एंगल बी 90 का होगा, ये वाला 80 दे रखा है, तो angle sum property of quadrilateral से हमें ये पूरा एंगल पता चल जाएगा। जब ये पूरा पता चल जाएगा उसके बाद आगे का क्वेश्चन करेंगे। तो पहले ये पूरा एंगल ही निकाल लेते हैं कि ये पूरा एंगल कितना है ए ओ बी। तो पहले ए और बी को हम लिखेंगे कि ये 90 के है, angle A is equal to 90 होगा, angle B is equal to 90 होगा। रीजन में थ्योरम 10.1, अब क्वाड्रिलेटरल को लेते हैं। In quadrilateral A P B O, A P B O, इसके अंदर angle A plus angle P plus angle B और प्लस एंगल ओ, यानी कि ये सारा is equal to 360 degree. क्यों? वही angle sum property of quadrilateral, quadrilateral के चारों एंगल मिलके 360 डिग्री के होते हैं। अब वैल्यू जिसकी दे रखी है वो पुट करते हैं। ए 90 डिग्री का होगा, पी आपको बुक में दिया हुआ है 80 डिग्री और बी 90 होगा और एंगल ओ पता नहीं है, इज इक्वल टू 360 डिग्री। अब इन तीनों को प्लस करते हैं, तीनों को प्लस किया तो ये आया आपका 260 डिग्री और plus angle O is equal to 360 degree. तो एंगल ओ की वैल्यू निकालने के लिए इस 360 डिग्री में से यहाँ पे जो 260 है ये इधर जाके माइनस हो जाएगा और एंगल ओ की वैल्यू आ गई माइनस होके 100 डिग्री। तो पूरा एंगल तो ये 100 डिग्री का है, लेकिन हमसे तो पूरा नहीं पूछा ना, हमसे सिर्फ ये पूछा है पी ओ ए। तो पी ओ ए कितना होगा? वैसे तो पी ओ ए इसका आधा होगा, इसका हाफ होगा 50 डिग्री, लेकिन अगर आप डायरेक्ट आंसर लिखेंगे तो आपको पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि मैथ्स के अंदर ना आपका रीज़न बहुत ज़रूरी है कि ऐसा क्यों है। आ, उसके लिए क्या करेंगे, ये जो दोनों ट्राइंगल्स हैं ना, इनको हम कॉन्ग्रेंस प्रूफ कर देंगे। जब इन्हें कॉन्ग्रेंस प्रूफ कर देंगे तो सी पी सी टी से हमारे ये जो दो टुकड़े हो रखे हैं एंगल के, इतना पार्ट और इतना पार्ट, ये इक्वल हो जाएंगे। इक्वल हो जाएंगे तो ये 50-50 के हो जाएंगे। तो इन दोनों ट्राइंगल्स को लेना है और इन्हें कॉन्ग्रेंस प्रूफ करना है। तो in triangle P A O and triangle P B O, इनके अंदर पी ए और पी बी आपस में बराबर होंगे। P A is equal to P B. ये क्यों बराबर होंगे? क्योंकि किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से ना, कोई बाहर अगर एक्सटर्नल पॉइंट है तो उससे टेंजेंट्स की लेंथ हमेशा बराबर आती है। ये थ्योरम अभी तक आपने पढ़ी नहीं है, इसका यूज़ जो है ना आपका नेक्स्ट में होगा। तो ये थ्योरम होती है, length of tangents from an external point are equal, ये इक्वल होती है लेंथ में। अच्छा, पीओ और पीओ, पीओ और पीओ आपकी कॉमन हो गई क्योंकि ये तो दोनों में है, ये कॉमन हो गया। और एओ और ओबी, इसका एओ इसका ओबी, ये बराबर क्यों हो गई? क्योंकि सेम सर्कल के रेडियस है ये, तो इक्वल रेडियाई। तो ये तो होगी साइड और ये होगी साइड और ये होगी side. Side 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 rule से आपके दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंस प्रूफ हो गए। तो therefore triangle P A O is congruence to triangle P B O, rule side side side. अब जब ये कॉन्ग्रुएंस प्रूफ हो गए तो इनके करस्पॉन्डिंग पार्ट्स बराबर होंगे। करस्पॉन्डिंग पार्ट्स यानी कि P O A angle P O A is equal to angle P O B, P O B, ये दोनों बराबर हो गए। Reason C P C T, corresponding parts of congruence triangles. अब ये दोनों बराबर हैं और ये दोनों मिलके 100 डिग्री के हैं, तो angle P O A, P O A हो जाएगा हाफ ऑफ एंगल पूरा ए ओ बी। तो एंगल पी ओ ए हो गया, ए ओ बी की वैल्यू पता है आपको, आपने निकाली है यहाँ पे ओ, ये जो ओ है ये पूरा ए ओ बी ही तो है, इंटू हंड्रेड। इसको सॉल्व किया तो ये 50 डिग्री आ गया। Angle P O A is equal to 50 degree. आपसे पूछा था P O A, P O A 50 degree आ गया और 50 डिग्री बुक के अंदर आपका ऑप्शन नंबर है ए, तो राइट ऑप्शन आपका ए।